चलिए तो एक और डायूरेटिक ग्रुप के बारे में बात करते हैं जिसका नाम है loop diuretics. बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू और समझने के लिए क्लिनिकल इम्प्लीकेशंस भी इसके बहुत अच्छे हैं, तो as a life saving drug भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसे हाई सीलिंग डायूरेटिक्स भी कहा जाता है। क्यों इसे हाई सीलिंग डायूरेटिक्स कहा जाता है? क्योंकि उसका सीलिंग ज़्यादा है। फॉर एन एग्जाम्पल मान लीजिए कि अगर किसी भी ड्रग का आप डोजेज बढ़ाते जाते हैं तो उसका इफेक्ट भी बढ़ता जाता है, ठीक है, काफ़ी सारा इफेक्ट उसका बढ़ता जाता है और एक टाइम आता है कि जब उसका सीलिंग इफेक्ट आता है, अब कितना भी आप डोज बढ़ा लीजिए आपका इफेक्ट उतना ही रहेगा। So this is its ceiling. So ये जो सीलिंग आ जाता है ये उसका हाई होता है, थोड़ा ज़्यादा होता है। So it is it's a high ceiling diuretics. Initially dose बढ़ाओगे तो इसका इफेक्ट बढ़ेगा, उसके बाद उसका एक सीलिंग आ जाता है। So it's a high ceiling diuretics. अगर इसका भी सब क्लासीफाई करें ये ड्रग को तो उसमें आपको ये कुछ नाम देखने को मिलेंगे जैसे furosemide, bumetanide, torsemide, piretanide. So nide, nide, mide ऐसा कुछ नाम आपको देखने को मिलते हैं, और जिसमें जो प्रोटोटाइप ड्रग्स हैं that is furosemide, बहुत ही इंपॉर्टेंट और लाइफ सेविंग ड्रग है। कुछ ओल्डर ड्रग्स हैं अभी भी यूज़ होते हैं but because of adverse drug reactions come preferable है, वो है ethacrynic acid and indacrinone. So ये सब जो ड्रग्स हैं वो ओवरऑल हाई सीलिंग डायूरेटिक्स या फिर loop diuretics के क्लास में हम लोग रख सकते हैं। अब जो furosemide है, जैसे हमने बात की प्रोटोटाइप ड्रग्स हैं, उसकी मैक्सिमम नेट्रीयूरेटिक, नेट्रीयूरेटिक मीन्स की सोडियम, सोडियम को मैक्सिमम बाहर निकालता है, पानी को मैक्सिमम बाहर निकालता है, दूसरे सब क्लास से उसकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, इसलिए it's called as high ceiling diuretics. और जैसे जैसे हम लोग डोज बढ़ाते हैं, जैसे हमने बात की थी, डोज बढ़ाते हैं तब तक उसकी इफेक्ट बढ़ने लगती है। एक टाइम ऐसा आता है जब उसका डोज बढ़ाने के बाद भी इफेक्ट नहीं बढ़ता है, उसे हम लोग सीलिंग बोलते हैं। तो उसका सीलिंग ज़्यादा होता है, it's it's called as high ceiling diuretic. क्या है फार्माकोकाइनेटिक प्रोफाइल? तो ये ड्रग्स है रैपिडली अब्जॉर्ब होती हैं अच्छी तरह से, किडनी में से ही निकलती है फिल्ट्रेशंस के थ्रू और ट्यूबुलर सिक्रीशंस के थ्रू। इसकी हाफ लाइफ कंपेरेटिवली कम होती है। अगर हम दूसरा ग्रुप थायजाइड डायूरेटिक्स की बात करें तो उसकी कंपैरिजन में उसकी ब्रीफ हाफ लाइफ होती है, क्योंकि इसकी जो मेनली यूज़ होती है वो क्रोनिक नहीं होती है। इसको depending upon the acute conditions ही ये ड्रग ज़्यादा यूज़ होती है और ये प्लाज्मा प्रोटीन्स के साथ अच्छी बाउंड होती है। तो उसका क्या इंपॉर्टेंस है? इसका इंपॉर्टेंस ये है कि there are chances of interactions. तो अगर आप दूसरी ड्रग्स भी इसके साथ दे रहे हैं तो आपको ध्यान देना पड़ेगा कि वो भी प्लाज्मा प्रोटीन बाउंड है या नहीं।
चलिए देखते हैं तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ की इसका mechanism of action क्या होता है डायूरेटिक के तौर पे। सो, अगर मैं एक you know sentence में बात करूं या कोई आपसे पूछे कि मेरे को एक सेंटेंस में बताओ कि how this loop diuretics और this high ceiling diuretics works, तो आपको बताना है कि जो किडनी का जो नेफ्रॉन होता है उसके अंदर असेंडिंग लूप ऑफ हेनले होता है। जैसे हमने पूरा जो फिगर देखा था असेंडिंग लूप ऑफ हेनले होता है ये यहाँ पे कुछ, तो यहाँ पे एक ट्रांसपोर्टर पंप होता है जो सॉल्यूट्स को रीअब्जॉर्प्शन करने का काम करता है और वो पंप का नाम है sodium potassium two chloride transporter. तो ये जो ट्रांसपोर्टर पंप है इसको ये इनहिबिट कर देता है। तो जो loop diuretics दवाइयाँ हैं, furosemide जो दवाई है, ये जो sodium potassium two chloride transporter pump है thick ascending loop of Henle के ऊपर, उसको वो इनहिबिशन करता है। जैसे आप ये फिगर में देख सकते हैं, ये फिगर हमने ऑलरेडी डिस्कस की है। तो ये जो हमारा ग्लोमेरुलस है ये प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है जहाँ पे ऑलरेडी हमने डिस्कस की है एसिटाजोलामाइड और ऑस्मोटिक डायूरेटिक्स। अब हम लोग यहाँ पे है this is thick ascending limb और यहाँ पे ये जो ट्रांसपोर्टर है sodium potassium two chloride transporter, इसको ये ड्रग्स इनहिबिट करती है। So ascending limb of Henle के ऊपर ये काम करती है। कैसे ये रीअब्जॉर्प्शन प्रोसेस होता है और कैसे ये इनहिबिट करती है, चलिए समझते हैं। तो जैसे हमने बात की, ये लुमिनल साइड है, यहाँ पे यूरिन होगा आपका, ये इंटरस्टिशियल साइड है, यहाँ पे आपका ब्लड होगा, और ये सेल्स है असेंडिंग लिम्ब के सेल्स है। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं सोडियम पोटेशियम टू क्लोराइड एक सिम्पोर्ट होता है यहाँ पे, मीन्स एक डायरेक्शन में उसका अब्जॉर्प्शन होता है ये पंप की मदद से। और ये जो सोडियम है वो फिर अब्जॉर्ब होता है इंटरस्टिशियल साइड पे with the help of sodium potassium ATPase pump. तो उसमें एक्सचेंज में पोटेशियम लगता है और सोडियम रीअब्जॉर्प्शन होता है, एनर्जी की ज़रूरत होती है, वो एटीपी बेस्ड पंप में से मिलती है। एक दूसरा भी पंप है पोटेशियम और क्लोराइड का, जो क्लोराइड को रीअब्जॉर्प्शन करने का काम करती है। जो क्लोराइड यहाँ से रीअब्जॉर्ब हुआ है उसको इंटरस्टिशियम में ले जाती है, लेकिन वो अपने साथ पोटेशियम को भी खींच के ले जाती है। तो अभी इन केस जो एडिशनल पोटेशियम यहाँ से जो अब्जॉर्ब हुआ है, वो जो एडिशनल पोटेशियम बढ़ता है यहाँ पे, वो एडिशनल पोटेशियम को बाहर निकलता है ये एक चैनल। तो ये जो चैनल है वो ये आयंस का बैलेंस मेंटेन करने के लिए पोटेशियम को बाहर निकालता है और उसको काउंटर करने के लिए जो इंटरस्टिशियल स्पेस होता है, ये इंटरस्टिशियल स्पेस में से या फिर जो स्पेस के जो दो सेल्स के बीच में होता है, जिसे कई बार पैरासेल्यूलर स्पेस भी कहते हैं, उसके अंदर से मैग्नीशियम और कैल्शियम जैसे कुछ आयंस होते हैं वो भी रीअब्जॉर्ब हो जाते हैं। सो यहाँ पे सोडियम का रीअब्जॉर्प्शन हुआ, कैल्शियम का सॉरी पोटेशियम सॉरी क्लोराइड का रीअब्जॉर्प्शन हुआ, और मैग्नीशियम और कैल्शियम जैसे कुछ आयंस का अच्छे से रीअब्जॉर्प्शन प्रोसेस चलता है। अगर अब हम हम loop diuretics देते हैं, हमारी जो मेन ड्रग्स हैं those are loop diuretics, तो loop diuretics ये पंप को इनहिबिट करते हैं और because they inhibit this pump, sodium, chloride, magnesium और कैल्शियम इसका अब्जॉर्प्शन इंटरफियर्स होता है। क्या होता है पोटेशियम पे इफेक्ट? Because यहाँ पे सोडियम का लेवल बहुत होता है यूरिन के अंदर, तो जैसे हमने बात की थी कि जो डिस्टल ट्यूब्यूल है, ये डिस्टल ट्यूब्यूल ज़्यादा से ज़्यादा सोडियम को अब्जॉर्ब करने का ट्राई करता है और पोटेशियम को एक्सचेंज करता है, तो इसलिए यूरिन में पोटेशियम का लेवल भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। सो इवेंचुअली यहाँ पे क्या होता है कि काफ़ी सारा पानी तो निकलता ही है, साथ ही के साथ sodium, potassium, chloride, magnesium, calcium ये कुछ भी आयंस निकल जाते हैं। एडिशनली ये ड्रग्स की कार्बनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटिंग एक्टिविटी भी होती है थोड़ी बहुत, तो इसीलिए आपको यहाँ पे कई बार बाइकार्बोनेट भी देखने को मिलता है, लेकिन ज़्यादा के टाइम पे यहाँ पे क्लोराइड ही आपको ज़्यादा मिलता है। ठीक है, सो इस तरह से डिफरेंट आयंस आपको loop diuretics वाले केस में यूरिन्स में देखने को मिलेंगे। So this is its mechanism of action. So जो मेन जैसे हमने बात की, हम समराइज करते हैं कि काउंटर करंट जो सिस्टम होता है उसमें ये इंटरफियरेंस करता है, जो रीएब्जॉर्प्शन प्रोसेस जो पंप की मदद से होता है उसमें। दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, यह है रीमल, रीनल हीमोडायनेमिक चेंजेस। ये जो रीनल हीमोडायनेमिक चेंजेस होते हैं ये क्या करते हैं, ये जो मोस्टली होते हैं वो प्रोस्टाग्लैंडिन्स की वजह से होते हैं। जब भी loop diuretics देते हैं तब वो प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज करते हैं, और ये प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज करने की वजह से ये क्या होता है, वीनो डायलेटेशंस, वीनो डायलेटेशंस होता है, वीनस डायलेटेशंस करते हैं, जिससे जो प्रीलोड हार्ट के ऊपर होता है वो डिक्रीज होता है और सी एच एफ वाले पेशेंट्स में ये बेनिफिट करता है। सो अगर किसी भी पेशेंट्स को acute C H F, acute congestive heart failure है, उस सिचुएशन में अगर हम loop diuretics या फिर frusemide देते हैं तो उससे प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज होने की वजह से वीनो डायलेशन होकर प्रीलोड कम होता है और जिससे सी एच एफ में ये बेनिफिट होता है। तो this is called as renal haemodynamic changes. जैसे यहाँ पे बात भी की है कि प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज होने की वजह से ये चीज़ होती है। अगर इस सिचुएशन में हम कोई ऐसी दवाइयाँ देते हैं कि जो प्रोस्टाग्लैंडिन का सिंथेसिस इनहिबिट करे तो ये चेंजेस होने में थोड़ा डिफिकल्टी होता है और जो रीनल ब्लड फ्लो होता है वो फिर ऑल्टर होता है। तो ऐसी कुछ दवाइयाँ हैं कि जो प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस बंद करती है, जिसका नाम है एनसेड्स। तो एनसेड्स ऐसी दवाइयाँ हैं कि जो प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस है वो बंद करती है, जिससे रीनल परफ्यूजन ऑल्टर होता है।
तो इवेंचुअली अगर हम समराइज करें तो ये ड्रग्स यूरिन में कैल्शियम बढ़ाती है, यूरिन में मैग्नीशियम बढ़ाती है, उनका एक्सक्रीशन होता है। कार्बनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटरी एक्टिविटी है तो थोड़ा बाइकार्बोनेट भी निकलता है। क्लोराइड का मेजरली एक्सक्रीशन होता है, ठीक है, और because of prostaglandin release pulmonary congestion कम होता है और लेफ्ट वेंट्रिकुलर फीलिंग प्रेशर भी उससे कम होता है। एक और इंपॉर्टेंट चीज जो मेटाबॉलिक चेंजेस के बारे में है, ये ड्रग्स क्या करती है कि ब्लड में यूरिक एसिड का लेवल थोड़ा बढ़ाती है। अब कैसे बढ़ाती है? क्योंकि ये जो ड्रग्स होती है furosemide, ये प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स के थ्रू सिक्रेट होती है अंदर, और उस टाइम पे ये कम्पीट करती है किसके साथ? यूरिक एसिड के साथ। तो इसीलिए यूरिक एसिड बॉडी के अंदर रह जाता है और ये ड्रग ट्यूब्यूल्स में रिलीज हो जाती है। तो इस तरह से ये यूरिक एसिड का लेवल थोड़ा बहुत बढ़ाता है। इससे शुगर में भी थोड़ा राइज होता है ये ड्रग से। इसी ग्रुप की दूसरी ड्रग्स है जिसका नाम है ब्यूमेटानाइड, जो furosemide से 40 गुना ज़्यादा पोटेंट है। Furosemide रेजिस्टेंस केसेस में यूज़ होती है। एक और ड्रग्स है टॉर्सेमाइड, जो भी उससे पोटेंट है और because उसका ओरल अब्जॉर्प्शन अच्छा है, रैपिड है, कंप्लीट है, तो ये longer duration of action effect produce करती है। अब आ जाए मैं थेराप्यूटिक यूजेस के बारे में कि ये furosemide ड्रग्स किस किस सिचुएशंस में, कंडीशंस में यूज़ होती है। तो जैसे हमने बात की एक्यूट पल्मोनरी इडीमा या फिर लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर, जिसमें ये मेनली प्रोस्टाग्लैंडिन डिपेंडेंट वेनोडायलिटेशंस करके प्रीलोड कम करती है। दूसरा होता है एक्यूट रीनल फेलियर, कि जिसमें प्रोस्टाग्लैंडिन मीडिएटेड ये रीनल परफ्यूजन बढ़ाती है और जिससे जीएफआर बढ़ता है और पेशेंट्स को बेनिफिट होता है। थर्ड थिंग इडीमा, because ये drugs mainly large volume of water और सॉल्यूट्स को बॉडी से बाहर निकालती है, सो ऑलमोस्ट हर एक टाइप के इडीमा में ये यूज़ होती है। कार्डियक हो गया, रीनल हो गया, हिपैटिक हो गया, नेफ्रिटिक हो गया, सब काइंड ऑफ इडीमा में ये मोस्टली यूज़ होती हैं। कई बार सेरेब्रल इडीमा में ऑस्मोटिक डायूरेटिक्स, मैनिटॉल्स के साथ भी ये यूज़ होते हैं। रिफ्रैक्टरी हाइपरटेंशन, कई बार कुछ हाइपरटेंशन में दवाइयों की असर नहीं आती है, उस केसेस में भी ये ड्रग्स बेनिफिशियल है। हाइपरकेलेमिया, पोटेशियम का लेवल बढ़ जाता है, उस कंडीशंस में भी कई बार एरिथमिया का चांसेस होता है, तो उस सिचुएशन में ऐसी ड्रग्स देने से पोटेशियम निकलने लगता है यूरिन में से। हाइपरकैल्सेमिक स्टेट, कई बार ऐसी सिचुएशंस कंडीशंस होती है जहाँ पे बॉडी में ज़्यादा कैल्शियम लेवल हो जाता है, so because of this high calcium load there are chances of renal stones, किसी भी एबनॉर्मल जगह पे डिपॉजिट्स होते हैं। सो इस सिचुएशन में आप ये ड्रग यूज़ कर सकते हैं जिससे कैल्शियम मैग्नीशियम बाहर निकल जाएंगे।
Acute drug poisoning this called as forced diuresis. So कई बार पहले क्या होता था कि ड्रग टॉक्सिसिटी में फोर्स डायूरेसिस करते थे। फोर्स डायूरेसिस में ऑस्मोटिक डायूरेटिक्स दी जाती हैं, जिसके साथ साथ काफ़ी सारा नॉर्मल सलाइन भी इन्फ्यूज़ किया जाता है कि जिससे ड्रग निकल जाए डायूरेसिस होके बाहर। लेकिन अब ऐसा देखने को मिला है कि ये जो मेथड है कुछ ज़्यादा इफेक्टिव है नहीं, फिर भी इसमें यूज़ होता है। सेम वे एनायनिक ओवरडोज में भी सेम मैकेनिज्म से टॉक्सिक मटेरियल बाहर निकलता है। ब्लड ट्रांसफ्यूजन के साथ भी कई बार ओवरलोड ना हो, हार्ट के ऊपर ज़्यादा लोड ना आ जाए, तो ये आप दवा दे सकते हैं, जिससे प्रोस्टाग्लैंडिन मीडिएटेड वीनो डायलिटेशन से हार्ट पे कम लोड आता है। अब चलते हैं एडवर्स ड्रग इफेक्ट्स के बारे में। तो कैसे एडवर्स ड्रग रिएक्शंस होती है, क्यों होती है, कैसे हम लोग काउंटर कर सकते हैं। तो जो मेन कंसर्न होता है ये जो फोर्स डायूरेसिस है, उससे एक तो होता है कि पोटेशियम लॉस, हाइपोकैलेमिया, ये बहुत बड़ा कंसर्न होता है कि यार पोटेशियम निकल जाएगा। उससे क्या होता है कि पोटेशियम निकलने की वजह से, स्पेशली कोई बार देने से नहीं होता, कभी लोग लॉन्ग टर्म देने से ये सिचुएशन होता है, लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए देने से ये सिचुएशन होता है। और पोटेशियम निकलने से फटीग होने लगता है, मसल क्रैम्प्स होने लगते हैं, ठीक है। और उसके साथ साथ ज़्यादा अगर हाइपोकैलेमिया हुआ तो एरिथमियास भी हो सकते हैं। सो हाइपोकैलेमिया मेनली एरिथमियास के साथ अगर हुए तो थोड़े फैटल भी हो सकते हैं। तो इसीलिए जब भी ये ड्रग्स का यूज़ लॉन्गर टाइम के लिए किया जाए या फिर लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए किया जाए तो आप पोटेशियम लेवल थोड़ा चेक भी कर सकते हैं। ऑल्दो पोटेशियम इंट्रासेल्यूलर आयन है, फिर भी सीरम पोटेशियम लेवल चेक कर सकते हैं। और अगर कम हो तो साथ में आपको कुछ मेजर्स लेने पड़ेंगे, जैसे आप डाइटरी इंटेक बढ़ाइए, पोटेशियम के सप्लीमेंट्स दीजिए पेशेंट्स को, या फिर कुछ ऐसी दवाइयाँ, ऐसे डायूरेटिक्स आएंगे जो हम लोग देखेंगे कि जो पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक्स है, मीन्स के डायूरेसिस तो प्रोड्यूस करते हैं लेकिन पोटेशियम का लॉस प्रिवेंट करते हैं, तो उस दवाइयों के साथ मिक्स करके भी ये loop diuretics आप यूज़ कर सकते हैं। अब आप कहोगे कि सर पोटेशियम की गोली ही साथ में दे दे तो नहीं, ऐसा नहीं होता। जो पोटेशियम की गोली देते हैं ना, उससे जो मेन कंसर्न रहता है गैस्ट्रिक अल्सरेशन। पोटेशियम एक जगह पे जमा होने से गैस्ट्रिक अल्सर होता है। दूसरी चीज़, पोटेशियम का गोली में डोज कम रहता है, सो इनएक्यूरेट डोजिंग होता है, सो इसलिए ज़्यादा ये प्रीफर नहीं करते हैं। Better thing preferable is adding a drug की जो पोटेशियम स्पेयरिंग हो। दूसरा एक साइड इफेक्ट्स होता है क्लोराइड लॉस, सो हाइपोक्लोरेमिया भी होता है। And one more significant adverse drug reaction is dilutional hyponatremia. अब ये क्या होता है, जैसे नाम सजेस्ट कर रहा है hyponatremia, because of solute sodium loss there will be less sodium now.
बट कई बार क्या होता है कुछ सी एच एफ के केसेस के अंदर कि आ, पानी जो है वो अल्टरनेटिव मैकेनिज्म से बॉडी के अंदर बढ़ता रहता है और सोडियम जो है वो because of diuretic action निकलने लगता है, तो जिससे बॉडी में जो भी कुछ सोडियम अब थोड़ा भी बचा हुआ है वो डाइल्यूट हो जाता है। इसे डाइल्यूशनल हाइपोनेट्रेमिया कहते हैं। और ये कंडीशंस ट्रीट करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है, जिसमें अब आपको डायूरेटिक स्टॉप कर देना पड़ता है और आपको कुछ कॉर्टिकोस्टेरॉइड जैसी दवाइयाँ चालू करनी पड़ती है, जिससे जो अक्यूमुलेटेड फ्लूइड है जिसको हम निकाल सकते हैं। फिर जो साइड इफेक्ट होती है हाइपोकैल्सीमिया। कई बार जो कंडीशंस नॉर्मल होती है पेशेंट्स उसमें से कैल्शियम बाहर निकलने लगता है। हाइपोमैग्नेशियमिया, मैग्नीशियम लॉस होता है, डिप्लीशन ऑफ फ्लूइड वॉल्यूम जिसकी वजह से हाइपोटेंशन होता है, और because of that nausea, vomiting, diarrhoea भी कुछ जीआई साइड इफेक्ट्स ऐसे होते हैं। कई बार सीएनएस साइड इफेक्ट्स भी होते हैं ये ड्रग्स से, हेडेक, गिडीनेस, वीकनेस, पेरेस्थीसिया और इम्पोर्टेंस के भी कुछ केसेस होते हैं, बहुत बहुत रेयर होते हैं। मेटाबॉलिक साइड इफेक्ट्स में जैसे हमने बात की यूरिक एसिड का लेवल बढ़ता है तो हाइपर यूरिसीमिया होता है, जिससे गाउट जैसी कंडीशन वर्स होती है, और लिपिड लेवल बढ़ता है जिससे एलडीएल और कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ने लगता है। सो ऑलरेडी जिसको मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स है इसमें ये थोड़ा कॉन्ट्राइंडिकेटेड भी होता है। मिसलेनियस एडवर्स ड्रग रिएक्शंस है ऑटोटॉक्सिसिटी और हेपेटोटॉक्सिसिटी। कई कुछ कुछ ओल्डर डायूरेटिक एजेंट्स होते हैं जो ऑटोटॉक्सिसिटीज भी करते हैं, डायरेक्टली जो ईयर के हेयर सेल्स होते हैं इसको ये डैमेज करते हैं और जिसकी वजह से ऑटोटॉक्सिसिटी होता है। तो ऐसी ड्रग्स के साथ और कोई ऑटोटॉक्सिक ड्रग्स ना दे तो अच्छा है। एलर्जिक रिएक्शन, जैसे हमने बात की कि थोड़ा बहुत कार्बनिक एनहाइड्रेज एक्टिविटी भी है तो सल्फा कंपोनेंट होने की वजह से mild to severe allergic reactions भी पॉसिबल है। अब जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ड्रग interactions, इसके ऊपर से आपको शायद वन लाइनर भी पूछ सकते हैं, वाइवा में भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है तो ड्रग interactions आपको मालूम पड़ेगी, अगर कंसेप्चुअली आप वीक है तो this would be the most difficult thing to understand. चलिए देखते हैं। बिकॉज कुछ कुछ loop diuretics ऑटोटॉक्सिक है, ईयर्स को डैमेज करते हैं, तो उसके साथ ऑब्वियसली और कोई ऑटोटॉक्सिक दवाइयाँ जैसे कार्बोप्लेटिन जैसी कुछ इम्यूनोमोड्यूलेटर्स या एंटी कैंसर ड्रग्स हैं, अमाइनोग्लाइकोसाइड जैसी कुछ एंटीबायोटिक है कि जो जो भी ऑटोटॉक्सिसिटी ईयर्स को डैमेज करते हैं तो वो तो कंबाइन ना ही करे तो अच्छा है, क्योंकि वो ऑटोटॉक्सिसिटी अग्रावेट करेगा।
दूसरी एक ड्रग है डिजिटालिस। ये जो ड्रग है कंजस्टिव हार्ट फेलियर के एडवांस केसेस में दी जाती है, लेकिन ये जो ड्रग से जो मेन खतरा है वो है एरिथमिया का, और इसमें से एरिथमिया तब बढ़ता है जब हाइपोकैलेमिक कंडीशन हो, जब बॉडी में पोटेशियम कम हो। तो जब भी ऐसी कुछ दवाइयाँ आप डिजिटालिस के साथ दें कि जो पोटेशियम लेवल कम करती है, तो डिजिटालिस की टॉक्सिसिटी बढ़ने का चांसेस रहता है और एरिथमिया होता है। तो हमारी diuretic, specially osmotic diuretic, sorry यहाँ पे जो loop diuretics है वो पोटेशियम का लेवल कम करती है, हाइपोकैलेमिया करती है, और जिससे अगर डिजिटालिस साथ में दी जाए तो उसकी टॉक्सिसिटी होने का चांस रहता है। Reduces sulfonylurea action due to hypokalemia because there is low potassium. एक और ड्रग है, अगर उसको साथ में दी जाए तो उसकी इफेक्टिवनेस कम हो जाएगी, और जिसका नाम है सल्फोनिल यूरिया। ये सल्फोनिल यूरिया डायबिटीज मलाइटस वाले पेशेंट्स में यूज होती है। ये क्या करती है कि जो इंसुलिन है उसका रिलीज करती है बाय ब्रिंगिंग इन पोटेशियम। तो ये दवाइयों को काम करने के लिए पोटेशियम बहुत ज़रूरी है, जिससे ये इंसुलिन का रिलीज करती है और जिससे डायबिटीज़ वाले पेशेंट्स में फ़ायदा कारक है। तो अगर यहाँ पे पोटेशियम कम होगा तो इंसुलिन रिलीज नहीं होगा और ये दवाई की काम कम होने लगती है। फिर एक है lithium. Lithium central nervous system में पैनिक डिसऑर्डर या फिर मेनिया में यूज़ होता है। लिथियम जो है वो भी एक छोटा सा आयन है, सोडियम की तरह ही उसके साथ साथ की तरह ही होता है। तो अगर सोडियम किसी भी तरह से बॉडी में से बाहर निकलता है तो जो लिथियम है उसका रीअब्जॉर्प्शन बढ़ने लगता है। तो अगर ये डायूरेटिक्स इस लिथियम के साथ दी जाए तो because diuretic sodium का लॉस करती है, so there would be more reabsorption of lithium और लिथियम की टॉक्सिसिटी का चांसेस बढ़ जाएगा। एनसेड्स जैसे हमने बात की कि प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस इनहिबिशंस करता है, तो इसके लिए प्रोस्टाग्लैंडिन मीडिएटेड जो भी डायूरेटिक रिस्पॉन्स है, जो भी किडनी के अंदर हीमोडायनेमिक चेंजेस हो रहे हैं, किडनी का ब्लड फ्लो बढ़ रहा है, तो ये सब चीज़ें बंद हो जाएगी। Induces the action of other anti hypertensive, because ये एक टाइप का, ये जो डायूरेटिक्स हैं ये भी एक टाइप के एंटी हाइपरटेंसिव ग्रुप में की ही दवाइयाँ हैं। हाइपरटेंशन कम करने के लिए सबसे चीपेस्ट ऑप्शन है डायूरेटिक्स। तो अगर डायूरेटिक्स के साथ और कोई दवा ऐड की जाए कि जो भी बीपी कम करती है, सो उससे उसका एक्शन अग्रावेट हो जाएगा, ज़्यादा लो ब्लड प्रेशर हो जाएगा। ये कुछ नई चीज़ है। ये कोट्राइमोक्साजोल नामक एक एंटीबायोटिक होती है जिसके साथ अगर डायूरेटिक्स दी जाए तो जिससे देखा गया है कि थ्रोम्बोसाइटोपिनिया प्लेटलेट्स कम होने के चांसेस ज़्यादा है। अब क्यों है, that is also under research, अलग अलग हाइपोथेसिस है, लेकिन ये देखा गया है।
Probenecid competitively inhibits the tubular secretion of furosemide. जैसे यूरिक एसिड भी furosemide का सिक्रीशंस कम करती थी, कम्पीट करती थी, तो उसी वजह से प्रोबेनेसिड भी कम करती है। और प्रोबेनेसिड के साथ अगर दी जाए तो furosemide का एक्शन कम हो जाएगा, because furosemide आने में दिक्कत होगी। तो ये कुछ interactions हैं, कंप्लीटली अंडरस्टैंडिंग से कंसेप्चुअली समझोगे तो it would be easy, otherwise आपको वो रटना पड़ेगा। देखते हैं contraindications, किस किस कंडीशंस में ये डायूरेटिक्स ना दे तो ही बेहतर है। तो ये जो loop diuretics या फिर फोर्स डायूरेसिस जो है वो सीवियर वॉल्यूम डिप्लीशन हो गया या फिर ऑलरेडी सोडियम का बहुत लॉस है तो ऑब्वियसली उसमें तो ना ही यूज़ करें। अगर हाइपर सेंसिटिविटी है सल्फोनेमाइड्स की तो उसमें भी आप कॉन्ट्राइंडिकेट करें, क्योंकि माइल्ड एक्टिविटीज़ होती है कार्बनिक एनहाइड्रेज वाली, तो थोड़ा बहुत सल्फर कंपोनेंट होता है, there are chances of hyper sensitivity. Anuria फिर एक्यूट रीनल फेलियर हो गया तो उस कंडीशन में टोटल रीनल शटडाउन होता है और उसमें कंडीशन अग्रावेट हो सकती है क्योंकि हार्ट के ऊपर लोड बढ़ सकता है, सो उसमें ना दे। लीवर सिरोसिस वाले पेशेंट्स में ना दे। क्यों ना दे? क्योंकि ये जो डायूरेटिक ड्रग्स हैं, ये जो डायूरेटिक ड्रग्स हैं ये हमें पता है कि पोटेशियम का लॉस करती है, और because of this potassium loss अब जो जो डिस्टल ट्यूब्यूल है, डिस्टल ट्यूब्यूल में एक्सचेंज के लिए सोडियम के साथ अब एक ही मॉलिक्यूल है, that is H plus. So ये क्या करती है, एच प्लस का भी फिर से लॉस करने लगती है। सो एच प्लस लॉस होने की वजह से बॉडी में क्या होता है, अल्कलोसिस। सो बॉडी में अल्कलोसिस जैसी सिचुएशन हो गई। अभी अल्कलोसिस वाली सिचुएशंस है, पेशेंट लीवर सिरोसिस का है, तो अमोनिया जैसी जो माइल्ड वीक बेसिस है उनको लॉस होने में क्या होगा कि डिफ़िकल्टी होगा। So because of that mainly जो अमोनिया का लेवल है वो बढ़ता जाएगा और सिरोसिस वाले पेशेंट्स में ये हिपेटिक कोमा जैसी कंडीशंस भी करने लगती है। सो ये क्या होता है कि बेसिक uh, कंडीशंस बढ़ाने लगती है, अल्कोलोसिस बढ़ाने लगती है, हिपेटिक कोमा जैसी सिचुएशंस भी हो जाती है। और इवेंचुअली टॉक्सीमिया ऑफ प्रेगनेंसी, इसमें आप ना दे तो बेहतर है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि पेशेंट को इडीमा होता है लेकिन फ्लूइड वॉल्यूम बहुत ज़्यादा होता है। तो अगर इसमें अगर फिर भी ऐसी ड्रग्स दी गई कि जो ऑलरेडी जो भी बाकी बचा ब्लड वॉल्यूम है वो भी कम कर देगी, तो उससे प्लेसेंटल सर्कुलेशन बहुत ही कॉम्प्रोमाइज़ होगा और फीटल डेथ के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। सो इसकी वजह से टॉक्सीमिया ऑफ प्रेगनेंसी में भी ये ना दे तो बेहतर है। Thank you very much.